सब्सक्राइब करें हमारे यूटीब चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी नई वीडियो जाब तक पहुंच दी रहे आइबल में दान देने के चार सही तरीके पहले उसे इस प्रकार देना चाहिए जैसे मन में निश्चित करें दूसरा उसे कुड़ कुड़ा कर नहीं देना चाहिए तीसरा उसे दबाव में नहीं देना चाहिए चोथा उसे हर्ष से देना चाहिए यानि की खुश होकर परमेश्र की सेवकाई के लिए देना चाहिए मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो की द्वारा परमेश्र ने आपको आशिश दी है इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें ताकि परमेश्र का वचन और भी लोगों तक पहुंचे अगर आप अपना प्राथना निवेदन देना चाहते हैं तो आपके स्क्रीन पर दियेगे नंबर पर आप प्कॉल कर सकते हैं या वर्टसप के दवारा अपने प्राथना निवेदन को हमें भेज सकते हैं मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए सब को जय में से की, पर मैं शुर आप सब को आशिश और बरकत दे